आपके हाई एंड स्मार्टफोन पे गेमिंग करते वक्त आपने ओवर हीटिंग जरूर एक्सपीरियंस की होगी। ये ओवर हीटिंग आपके महंगे स्मार्टफोन की बैटरी हेल्थ को धड़ाधड़ गिरा सकती है। इसलिए मेरे पास आज ये है मस्ट have gadget के फोन को ओवर हीटिंग से बचाए। ये एक छोटा सा स्मार्टफोन कूलर आपके स्मार्टफोन के पीछे इस तरीके से क्लैंप हो जाता है और इसके साथ आने वाली ये टाइप सी केबल इसके टाइप सी पोर्ट में डालने पे ऑन हो जाता है, इसका फैन भी ऑन हो जाता है और इसमें आरजीबी लाइट्स भी आपको देखने मिलेगी। ये कूलर इस्तेमाल करने और गेमिंग करने से पहले मेरे फोर्टीन प्रो मैक्स का फ्रंट साइड का टेम्परेचर था 29.9 डिग्री सेल्सियस और बैक साइड का टेम्परेचर था 31 डिग्री सेल्सियस। फिर मैंने इसके ऊपर हाई एंड गेमिंग किया 10 से 15 मिनट तक और इसके बाद जब मैंने टेम्परेचर चेक किया इसका फ्रंट टेम्परेचर हो चुका था 36.4 डिग्री सेल्सियस और रियर टेम्परेचर हो चुका था 36.3 डिग्री सेल्सियस। इसके बाद मैंने अपने फोन पे कूलर लगा दिया और कूलर लगाने के बाद फिर से इस पे मैंने 10 से 15 मिनट तक गेम खेला। कूलर के साथ गेमिंग का एक्सपीरियंस काफी अच्छा था, बिल्कुल भी आपके गेमिंग में ये इंट्रूड नहीं करता है। और कूलर के साथ गेमिंग में सामने का टेम्परेचर था 29.7 डिग्री सेल्सियस और बैक साइड में टॉप का टेम्परेचर था 30 डिग्री सेल्सियस, बॉटम का टेम्परेचर था 28.1 डिग्री सेल्सियस और कूलर के नीचे के हिस्से का टेम्परेचर था 27.1 डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब है ये हजार रुपए से भी कम का कूलर आपके स्मार्टफोन को कूल करने में सक्सेसफुल रहता है। अगर आप भी इसको लेना चाहते हैं तो व्यूअर्स पे क्लिक करके बाय कर सकते हैं।